Hi everyone, welcome to our channel MCB MCB. Friends, आज एक बहुत ही सिंपल बट इजी मेथड से क्रोशा कुचू डिज़ाइन बनाएंगे जो beginners भी बना सकते हैं। हमने यहाँ पे स्मॉल से भी थोड़े से बिग साइज़ के golden beads लिए हैं। नेक्स्ट हमें नीडल लिया है seven number zero point nine five M M का है। उसके बाद फ्रेंड्स, ये हमने six strands of Silkthread बना लिया है। इसे हमें पाँच मिनट में मशीन से ही बना सकते हैं। उसका भी वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, उसका लिंक ऊपर आई बटन में दे दिया है, वो वीडियो आपको इजीली मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अब आप इन सभी sareekuchu materials को Kavitha Enterprises से मंगवा सकते हैं। शॉप का ADRESS, डिटेल्स, कॉन्टैक्ट नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सबसे पहले हमें फिंगर में धागा फोल्ड करके एक नॉट डाल लेना है। नीडल का फेस हमें अपनी तरफ रखते हुए साड़ी के इस एज में से, इस कॉर्नर में से नीडल को पास करते हुए एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है और इस थ्रेड को हमें अटैच कर लेना है। उसके बाद नीडल में धागा फोल्ड करते हुए दो चेन स्टिच वर्क करने हैं। फिर से नीडल में धागा फोल्ड करके ये जो हमने चेन स्टिच बनाए हुए हैं सिंगल क्रोशेट है, इसके नज़दीक ही डबल क्रोशेट वर्क करना है। फ्रेंड्स, ये जो डबल क्रोशेट है हमें एक दूसरे के नज़दीक वर्क करने हैं, गैप नहीं छोड़ना है। हमने यहाँ पे तीन डबल क्रोशेट वर्क कर लिए हैं। इसी तरीके से हमें total seven double crochet work करने हैं। फ्रेंड्स, आप चाहो तो यहाँ पे सिक्स या फिर एट डबल क्रोशेट भी वर्क कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन beginners भी इजीली बना सकते हैं। I hope आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा। आप ये देख सकते हैं हमने यहाँ पे total seven double crochet work कर लिया है। ये सेवेंथ वाला डबल क्रोशेट है। और अब नेक्स्ट हमें धागे को थोड़ा सा बाहर खींचते हुए नीडल में दो बीड्स लेने हैं। ये स्मॉल से भी थोड़े से बिग साइज टू एम एम के बीड्स हैं। इन बीड्स को हमें लॉक कर देना है। नेक्स्ट हमें नीडल में धागा फोल्ड करते हुए जहाँ पे ये नीडल स्ट्रेट आए, दो बीड्स के जितने डिस्टेंस पे यहाँ से नीडल को पास करते हुए एक हमें डबल क्रोशेट वर्क करना है। नीडल में धागा फोल्ड करते हुए दो लूप्स को एक करेंगे, दो लूप्स को एक करेंगे, ये डबल क्रोशेट बन जाएगा। फिर से हमें फिर नीडल में धागा फोल्ड करते हुए दो लूप्स को एक करना है। फिर से नीडल में धागा फोल्ड करके दो लूप्स को एक करेंगे, एक और डबल क्रोशेट बन जाएगा। इसी तरीके से हमें जैसा हमने स्टार्टिंग में सेवन डबल क्रोशेट वर्क किए हैं, उसी तरीके से हमें यहाँ पे total seven double crochet work करने हैं। फ्रेंड्स, मैंने वन आवर और भी क्रोशा कुचू डिज़ाइंस बनाए हुए हैं, उनमें से जो लेटेस्ट है उनका लिंक ऊपर आई बटन में दे दिया है, जो beginners नॉन क्रोशेटर्स भी इजीली बना सकते हैं। Also Krosha kuchu tassels design, latest sareekuchu tassels design जो नॉर्मल सेविंग नीडल से बनाए हुए हैं, उन सभी के अलग अलग प्लेलिस्ट बनाते हुए उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।
फ्रेंड्स, सेवन डबल क्रोशेट के बाद नेक्स्ट हमें टू एम एम के दो बीड्स लेने हैं। इन थ्रेड्स में से बीड्स को पास करते हुए इन्हें लॉक कर देंगे। नेक्स्ट हमें नीडल में धागा फोल्ड करते हुए जहाँ पे ये नीडल स्ट्रेट आए यहाँ से नीडल को पास करते हुए हमें डबल क्रोशेट वर्क करना है। जो दो बीड्स हमने लिए हुए हैं उतना ही डिस्टेंस रखते हुए डबल क्रोशेट वर्क करना है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैं थोड़ा सा डिज़ाइन बना लिया है, ये देख सकते हैं। इसी तरीके से हमें पूरे पल्लू पे वर्क को कंटिन्यू करना है। फ्रेंड्स, पूरे पल्लू पे फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गया है। लास्ट में हमने यहाँ पे सेवन डबल क्रोशेट वर्क कर लिए हैं। उसके बाद एक चेन स्टिच एक्स्ट्रा वर्क करते हुए एक्सेस इन थ्रेड को हमें कट कर लेना है और इन थ्रेड को हम बाहर लाएंगे। उसके बाद पल्लू के बैक साइड यहाँ पे ये जो डबल क्रोशेट है इनमें से नीडल को पास करते हुए धागा बाहर लाएंगे और ये जो बाकी एक्स्ट्रा जो थ्रेड है इसे फैब्रिक ग्लू से हम बैक साइड स्टिक कर लेंगे। सेकेंड स्टेप स्टार्टिंग में हमें six strands of Silkthread लेके एक नॉट डाल लेना है। स्टार्टिंग में जो दो चेन स्टिच हमने वर्क किए हुए हैं इसमें से नीडल को पास करते हुए एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। उसके बाद नेक्स्ट वाले डबल क्रोशेट में से नीडल को पास करते हुए एक और डबल क्रोशेट वर्क करेंगे। स्टार्टिंग में हमें दो डबल क्रोशेट वर्क करने हैं। उसके बाद चार चेन स्टिच वर्क करते हुए ये जो दो बीड है और ये जो डबल क्रोशेट है इन दोनों के सेंटर में से मिडल में से नीडल को पास करते हुए एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है और इस चेन स्टिच को हमें अटैच कर लेना है। धागे को थोड़ा सा बाहर खींचते हुए नीडल में हमें टू एम एम के टोटल चार बीड्स लेने हैं। इन चारों बीड्स को इन सभी थ्रेड्स में से neatly one by one pass कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इन सभी बीड्स को मिला के हमें एक लॉक कर लेंगे। ये जो दो बीड्स और जो डबल क्रोशेट है इन दोनों के मिडल में से इस साइड से नीडल को पास करते हुए सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। ये सभी बीड्स अटैच हो जाएंगे। ये डिज़ाइन इस तरीके से आएगा। सभी बीड्स राउंड शेप में आ जाएंगे। नेक्स्ट हमें ये जो नेक्स्ट वाला डबल क्रोशेट है इन सभी डबल क्रोशेट के ऊपर सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। ये जो हमने सेवन डबल क्रोशेट वर्क किए हुए हैं each and every double crochet के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। फ्रेंड्स, ये जो टू एम एम की गोल्डन बीड्स लिए हैं इनके बदले में आप क्रिस्टल्स, पर्ल्स या फिर एंटिक बीड्स भी यूज़ करते हुए इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। ये डिज़ाइन लगभग one to one and half hours के अंदर अंदर इजीली बन जाएगा। फ्रेंड्स, ये जो फर्स्ट लाइन के सेवन डबल क्रोशेट है इन सभी सेवन डबल क्रोशेट के ऊपर हमने एक एक सिंगल क्रोशेट वर्क कर लिया है। और अब नेक्स्ट हमें धागे को थोड़ा सा बाहर खींचते हुए नीडल में टू एम एम के चार बीड्स लेने हैं। आप चाहो तो यहाँ पे चार बीड्स एट ए टाइम भी पास कर सकते हैं या फिर दो दो बीड्स भी पास कर सकते हैं। इन सभी बीड्स को इन थ्रेड्स में पास करने के बाद नीटली यहाँ पे पहले इन सभी बीड्स को हमें एक बार लॉक कर लेना है। और अब नेक्स्ट हमें इन दोनों बीड्स के इस साइड ये जो डबल क्रोशेट और ये जो दो बीड्स हैं, इन दोनों के मिडल में से नीडल को पास करते हुए एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है और इन सभी बीड्स को राउंड शेप में लाना है। उसके बाद नेक्स्ट वाला ये जो डबल क्रोशेट है, इन सभी डबल क्रोशेट के ऊपर हमें एक एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। जहाँ पे हमें टसल बनाना है वहाँ पे चेन स्टिच वर्क करना है, अदरवाइज़ एवरी डबल क्रोशेट के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशेट वर्क करते हुए इस डिज़ाइन को कंटिन्यू करना है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन स्ट्रेट लाइन में आएगा। हमने यहाँ पे एवरी डबल क्रोशेट के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशेट वर्क कर लिया है। और अब नेक्स्ट हमें इन डबल क्रोशेट और इन बीड्स के मिडल में से नीडल को पास करते हुए एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। नेक्स्ट हमें धागे को थोड़ा सा बाहर खींचते हुए नीडल में टोटल चार बीड्स लेने हैं। इन चारों बीड्स को इन थ्रेड्स में से स्लोली पास कर देना है। उसके बाद इन बीड्स को हम लॉक कर देंगे। नेक्स्ट हमें इन दोनों बीड्स के इस साइड ये जो डबल क्रोशेट और बीड है, इन दोनों के मिडल में से नीडल को पास करते सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। इन सभी बीड्स को राउंड शेप में लाना है। नेक्स्ट हमें यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, चार या फिर पाँच चेन स्टिच वर्क करना है। इन डबल क्रोशेट इन बीड्स के मिडल में से हमें यहाँ पे सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें पूरे पल्लू पे सेकेंड स्टेप कंटिन्यू करना है। फ्रेंड्स, सेकेंड स्टेप कंप्लीट हो गया है। लास्ट में हमने चार बीड्स ऐड कर लिए हैं और इसे लॉक भी कर लिया है। उसके बाद ये जो डबल क्रोशेट और जो बीड्स हैं, इन दोनों के मिडल में से एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है और इन बीड्स को अटैच करना है। फ्रेंड्स, इन सभी बीड्स को राउंड शेप में लाने के बाद नेक्स्ट हमें चार चेन स्टिच वर्क करने हैं और इन चारों चेन स्टिच को ये जो लास्ट वाला डबल क्रोशेट है इसमें से नीडल को पास करते हुए एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है और इसे अटैच कर देना है। उसके बाद एक और सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। फ्रेंड्स, जैसा हमने स्टार्टिंग में सेकेंड स्टेप में दो सिंगल क्रोशेट वर्क करते हुए स्टार्ट किया हुआ है, उसी तरीके से एंड में भी हमें दो सिंगल क्रोशेट वर्क करने के बाद एक चेन स्टिच एक्स्ट्रा वर्क करते हुए एक्सेस Silkthread को कट कर लेना है और बाहर लाते हुए एक नॉट बनाना है। बाकी ये जो Silkthread है इन्हें पल्लू के बैक साइड यहाँ पे फैब्रिक ग्लू से हम स्टिक कर लेंगे, ये अच्छे से अटैच हो जाएगा। और अब नेक्स्ट हमें जहाँ पे हमने चेन स्टिच वर्क किया हुआ है इस each and every chain stitch के लूप में हमें 90 strands of Silkthread लेके tassels बनाना है और tassels बनाते हुए वर्क को कंप्लीट कर लेना है। वीडियो को यहाँ पे थोड़ा सा स्किप कर दिया है। फ्रेंड्स, सभी चेन स्टिच के लूप्स में tassels बनाते हुए वर्क को कंप्लीट कर लिया है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ इस डिज़ाइन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करते हुए ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching, see you soon, bye bye.